हेलो फ्रेंड्स वेलकम तो दे चैनल चेलो लेंड करते हैं और मेरा नाम है मनिशा तो फिर आज हम लोग पढ़ेंगे कॉमन नाउन और प्रॉपर नाउन के बारे में इन्हें हम बच्चों को कैसे समझाएंगे तो सबसे पहले हम समझेंगे इसे उसके बाद फिर मैं वर्क सीट भी दूँगी इस पर बनागे कि हम बच्चे को कैसे अच्छे से समझा सकते हैं common noun और proper noun के बारे में इस पर बहुत confused हो जाते हैं बच्चे की common noun किसे कहते हैं proper noun किसे कहते हैं कहा तिक लगाय common noun कहा तिक लगाय proper noun तो इस पर मैं वर्क सीट भी बना के दिखाऊंगी तो सबसे पहले proper noun यानि जिसे हिंदी में व्यक्ति वाचक संग्या कहते हैं इसमें special name होता ह जब special name indicate किया जाता है specific name विसे चैसे मुंबई ठीक है city का नाम है क्या मुंबई तो मुंबई हो गया proper noun Titanic Titanic है ship का नाम तो यह हो गया proper noun रमेश यह हो गया नाम यह किसी लड़के का नाम हो गया तो अगर हम city बोले हैं तो city common noun में आ जाता है जबकि मुंबई proper noun ship बोले तो ship common noun में आता है जबकि Titanic proper noun में भॉय भी common noun में आएगा जबकि रमेश प्रॉपर नाम में अब यह common noun जिसे कहते हैं हिंदी में जाती वाचक संग्या तो यह जिससे जातिया वर्ग का बोध होता है general ठीक है जैसे इसमें मैंने पहले ही बताया आपको बॉय हो गया common noun में यानि जन्रेल वर्ग बता रहा है इसलिए है ठीक है तो यह हो गया common noun अब समझगे होंगे प्रॉपर नाउन जब common noun में ही किसी का specific नाम दे दिया जाता है जिसे बॉय common noun हो गया और उसे कोई नाम दे दिया गया special नाम दे दिया जिसे मैंने रमेश कह सुरेश कोई कोई भी नाम हो सकता है तो वह जाएगा प्रॉपर नाउन में जब कि देखिए आप वर्क सीट इस तरह से आप बना करके दे सकते हैं बच्चों को जिसे यहां लिख दिया common noun पहले तो हमें उन्हें समझा देना है ठीक है कि common noun क्या प्रॉपर नाउन क्या है मैं इसका definition भी आपक करना क्या है समझाना है उन्हें जिसे गर्ल है तो गर्ल का कोई special नाम है ठीक है तो निशा नाम है तो निशा हो गया प्रॉपर नाम जब कि गर्ल है common noun उसी तरह वाय है common noun जब वाय का नाम दे दिया गया जब हम किसी को किसी की नाम से जानते हैं तो वह प्रॉपर नाम हो ज वसी तरह फ्रेंड है तो फ्रेंड हो गया common नाव जब अनाम बताएं तो जो नाम आया ठीक है तो वह हो गया प्रपर नावन और एक चीज़ और प्रापर नाम हमेशा जो लेटर बंख कर दोब protocol 하나've उसी तरह स्कूल है तो स्कूल का नाम प्रॉपंटनाउन में पार्क है कोई पार्क यप Ihnen सिस नाम है तो वह भी प्रॉपर नाउन में आ जाएगाज़ि पर कॉमन नाउन में आ रहेगा उसी तरह सिर्टर है ब्रादर है city है सिर्टी जैसे पट्नाराची रह thorough बाद कोई भी city है तो वह हो जाएगा प्रॉपर नाउन और sister का भी अगर हम नाम लिख दिये तो वह हो गया प्रॉपर नाउन तो इस तरह से बच्चों को समझाएंगे इस तरह से लिख के दे दिया जाएगा और फिर उसका जब नाम इंडिकेट करके बताएंगे यह प्रॉपर नाउन में आ जाएगा ठीक है इस तरह सी बच्चे समझ पाएंगे अच्छे से जब वह अच्छे से कैच कर लें ठीक है क्लियर हो जाएं उसके बाद आप और भी वर जैसे आप इस तरह से जब थोड़ा सा कैच करने लगे तो आप इस तरह से उनका टेस्ट ले सकते हैं इस तरह से आप दे दे नेम प्रॉपर नाम नाम दोनों मिला करके दे दीजिए फिर यहां लिख दीजे प्रॉपर कॉमन ठीक है अब बच्चे को क्या करना है इसमें से पूरे फ्रेन ये जनरल वर्ग में आ जाएगा ठीक है तो यह हो जाएगा कॉमन में अमेरिका नाम है कंट्री का कंट्री नहीं कंट्री तो कॉमन में आ जाएगा लेकिन अमेरिका कंट्री का नाम है तो प्रॉपर उस तरह रजनी किसी लड़की का नाम है तो प्रॉपर ट् बच्चे को क्या करना है circle करना है proper noun में proper noun क्या है तो उसे circle करना जिसे मिसिस कमला तो ये नाम है तो इसको circle कर सकते हैं ठीक है town town में तो town को विचिएस नाम थो है नहीं तो टाउं common noun में आईगा यह circle नहीं होगा पस्पा नाम है सहर का तो यह circle हो जायेगा mere चेर भी common noun है यह नहीं होगा प्रॉपर नाउन में पार्क भी common noun है जब पार्क का विश्यस नाम हो तो वह प्रॉपर नाउन में आ जाता लेकिन यह पार्क है तो common noun में ही रहेगा आप चाहे तो इस तरह से भी समझा सकते हैं बच्चों को proper noun इस तरह से जैसे मैं आपको शुरू में बताया ठीके वो आप इस तरह से copy में लिख करके भी समझा सकते हैं ये देखिए इस तरह से आप लिख करके भी समझा सकते हो उसके बाद फिर आप work sheet दे सकते हैं इस तरह से पिर आप ये काम और भी कर सकते हो जैसे कि sentence दे दिया और उसमें लिख सकते हैं कि कौन सा common noun है कौन सा proper noun है C या पी से indicate करें एक्जामपल के तोर पर जैसे आप इस से sentence लिख कर के दे सकते हैं पिर नाम है तो यहां लिखेंगे और पिर इसका गर लिखेंगे और और इसका गर्ल लिखेंगे और चाहे तो आप इस तरह से भी कर करने के लिए दे सकते हैं पिर नहा इया प्रोपर नाम है यह प्रोपर नाम यह प्रोपर नाम विक्का है इस तीन यह Vin बच्चों को simple simple sentence दीजिए जिससे वो अच्छे से समझ पाएं कि कौन सा proper noun है कौन सा proper noun है और कौन सा common noun है इससे बच्चों को समझने में काफी help होगा ठीक है तो आप इस तरह से बच्चों को वरक्षीट त्यार करके दीजिए उनका test लीजिए वो कितना समझें उन्हें अच् इससे कोई नाम लिख दिया आपने ठीक है person place animals things यह मैंने एक वीडियो डाला हुआ था noun के लिए ठीक है naming words noun तो उसको भी आप चेक कर सकते हैं नहीं तो मैं लिंक डाल दूंगी उसका आप देख लीजिएगा यसी यह देखिए मैंने जिसे box बना दिया box में कुछ words लिख द इसमें बच्चे लिखेंगे कौन से जो word है वो person में आया कौन सा place में आया कौन सा animal कौन सा thing इस तरह से बच्चों का clear होगा noun भी और वो समझ सकेंगे proper noun common noun के बारे में भी ठीक है जैसे cow हो गया तो cow आगया animal में तो बच्चे हैं लिखेंगे cow फिर baby है तो baby आ गया person में तो इस तरह से बच्चों को आप अच्छे से नाउन समझा सकते हैं इस तरह से देखर के ठीक है इनका concept बिल्कुल अच्छे से clear हो जाएगा और proper noun common noun की बात करें तो आप उन्हें इस तरह से बना करके दीजिए और यह भी बना करके दीजिए जिसे उनका वह अच्छे से समझ प भne में यह कि सेकन्स चनल में बच्चों को खास करके पड़ाया जाता है ठीक है रस में भी बच्चों को पड़ाया जाता है वन क्लास टे स्टार्ट ओ ऐसे ही वीडियो बनाते रहती हूं ओके और के फिर थैंक यू थैंक्स पर वाचिंग